नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Ramgarh Educare में। दोस्तों अगर आप घर बैठे b.Ed करना चाहते हैं मात्र पचपन से साठ हज़ार के अंदर में दोस्तों, तो ignou के तरफ से आपको अच्छा खासा मौका मिलता है। दोस्तों हर साल मौका मिलता है। IGNOU B.Ed entrance exam लेती है। इसका 2022 का जो ऑफिशियल अपडेट था दोस्तों b.Ed entrance का ignou की ओर से छः सात दिन पहले रिलीज़ किया गया। मैं कंप्लीट यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि जो ignou से b.Ed करते हैं उनको गवर्नमेंट जॉब में प्रॉब्लम होती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। ignou से b.Ed करना आपके लिए तो गर्व की बात होनी चाहिए। कोई भी दिक्कत नहीं होती है, कहीं भी दिक्कत नहीं होती है। नेक के द्वारा इसको ए प्लस प्लस का रेटिंग मिला हुआ है, आप देख सकते हैं ignou को। तो चलिए यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कब से कब तक आपको, अ, रजिस्ट्रेशन करना है, लास्ट डेट क्या होने वाली है और भी क्या-क्या चीज़ें जो हैं ज़रूरी वो देख लेते हैं। ऑफिशियल, अ, साइट पे आने के बाद आप यहाँ पर देखिएगा registration for B.Ed entrance exam, January 2022 session, the last date of receipt of application is 17 April 2022। ठीक है, तो 17 अप्रैल तक यहाँ पर लास्ट डेट रखा गया है b.Ed entrance exam के लिए। यहाँ पर देखते हैं पूरा डिटेल, तो बने रहिए, बस अपने फ़ोन से भी चेक कर सकते हैं सारा अपडेट। तो यहाँ पर फिर आपको दिख रहा है registration for B.Ed entrance exam जनवरी, वही वाला चीज़ है सेम, लास्ट डेट सत्रह बाईस है, सत्रह अप्रैल। तो यहाँ पर क्लिक हेयर फॉर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो यहाँ पर हमको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी। चलिए देख लेते हैं क्या-क्या यहाँ पर जानकारियाँ मिलती हैं। तो यहाँ आ जाइएगा दोस्तों, तो आपको इधर बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी। रजिस्ट्रेशन करना है, यूज़र लॉगिन जो भी है। तो इससे पहले आपको जो है दोस्तों जनरल इंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। General instruction, form filling step, form filling कैसे करना है आपको, साथ ही साथ इधर प्रोग्राम अवेलेबल का ऑप्शन भी मिलेगा। तो इतनी सारी चीज़ें मिलेंगी। जनरल इंस्ट्रक्शन की बात करें तो आपको केयरफुली जनरल इंस्ट्रक्शन जो सामान्य निर्देश होते हैं वो पढ़ लीजिएगा, कैसे आपको फिल करना है, क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है यहाँ पर। एंट्रेंस में जो फ़ी लग रहा है आपका एक हज़ार रुपये लग रहा है, ठीक है, एक हज़ार फ़ी लग रहा है। और कैसे अप्लाई करना है जो कि नॉन रिफंडेबल फ़ी रहेगा। अगर आपका यहाँ पर किसी भी तरह का क्यूरी है, किसी भी तरह का क्वेश्चन है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर के, b.Ed करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता ही है, फिर भी अगर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर किसी भी तरह का डाउट है तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे। और नीचे भी और एक कॉन्टैक्ट है, मेल भी दे रखा है, साइट भी है यहाँ पर, तो इनसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं किसी भी तरह के क्यूरी के लिए, या फिर यहाँ पर जितना भी इंस्ट्रक्शन है इनको आप केयरफुली रीड कर सकते हैं।
सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, फ़ोटो क्या चाहिए, कैसे पेमेंट करना है और भी क्या-क्या चीज़ें हैं रिक्वायर्ड, तो सारी चीज़ें यहाँ पर। फॉर्म फिलिंग स्टेप अगर आपको देखना है यहाँ से टच करके आप देख सकते हैं फॉर्म फिलिंग स्टेप क्या-क्या स्टेप करने हैं आपको। तो यहाँ पर कैसे करना है आपको, लॉगिन करना है, फिर लॉगिन करके जो भी डिटेल है वो फिल करना है, फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह अपलोड करना है, पेमेंट करना है, बस यही प्रोसेस रहता है। और भी अगर यहाँ पर कुछ जानना चाहते हैं प्रोग्राम्स अवेलेबल, यहाँ पर क्लिक करके देख लीजिए क्या-क्या प्रोग्राम अवेलेबल है। तो b.Ed का प्रोग्राम अवेलेबल है, स्पेशलाइजेशन जो है bachelor of education, bachelor of education. तो यहाँ पर दोस्तों आपको, यहाँ पर आपको b.Ed जो है, b.Ed जनरली दो साल का यहाँ पर कोर्स आपका होगा, लेकिन दो से पाँच साल के तक में अगर आपका बीच में किसी तरह का एग्ज़ाम वगैरह छूट जाता है, आप एग्ज़ाम नहीं दे पाते हो या फिर फेल करते हो किसी कारणवश, तो दो पाँच साल के अंदर तक आप अपना b.Ed यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो। जनरली यहाँ पर दो ही साल का होगा। और फ़ी जो होगा आपका, फ़ी होगा आपका 55000 फ़ी है ignou से, तो मान के चलिए साठ हज़ार के अंदर में आपका जो b.Ed है यहाँ पर पूरा कंप्लीट हो जाता है ignou से, ठीक है। तो आप लोग साइट विजिट कीजिए और जो वहाँ पर कॉन्टेक्ट नंबर दिया है, किसी भी तरह के क्यूरी है आपके तो वहाँ पर आप जाकर कर सकते हैं। और भी यहाँ बहुत सारा ऑप्शन है, ये सब देख सकते हैं, अप्लाई ऑनलाइन कैसे करना है, फॉर्म कैसे देखना है यहाँ पर, ठीक है। और सबसे पहले तो आपका जनरल इंस्ट्रक्शन है, फॉर्म फिल करने के लिए फॉर्म फिलिंग स्टेप को एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।